प्रयास करिये हमारे मुख से मे शब्द का संबोदन निकले ये मेरा नहीं है जिस मकान मेरे रहो जिस भवन मेरे रहो इकन किसका है दीरे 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 फिर तुमारा हुआ है और वो भी तुम्हारा नहीं है आने वाले समय में बच्चों का हो जाएगा तुम भी निकल जाए निकल कर भाद नारजी महराजी के मुख पर में का संबोधना गया जहां सुरीमन नरेन होता था जहां दिन रात भगवाने का बजन होता था वहाँ पर संबोधन एक है मेंने काम को जीता है मेरे वरावर कोई नहीं में काम को जीत लिया में शंकर जी से बड़ा हो गया मेंने शिव को शिव स्वयम काम को नहीं जीत पाए पर मेंने जीत लिया शिव कहां लगे मेरे आगे में में करते हुए मेरा 175 करते करते नारज जी पहुच गए ज़े बरह्मा जी ने भी उनको उनको ऌशत्कार दे दिया। और शटागयब बगवान विष्णु के बहुच त। जह किऊ लुदी कारण के लिए कि इसको हमने समझा सकते इसको क venue कि इसको के बल एक प्रवचन में के रहे थे शराब मत पियो ये गंदा नाली का पानी है ये मदिरा मत पियो ये गंदा गटर का पानी है इस शराब को पियो गे ये नाली के पानी के बराबर है इसको मत पियो तुमारा जीवन बरवाद हो जाएगा तुमारा घर बरवाद हो जाएगा ये शराब गंदा नाली का पानी है महराज जी प्रवचन में कह रहे थे इतने में उस कथा में उस प्रवचन में एक महराज जी का पैचान वाला बेटा था उठकर खड़ा हो गया उसने कह एं महराज इतनी बड़ी-बड़ी बात केता है तेरा सग्गा भाई तो पीके नाली में पड़ा महराज इतनी बड़ी-बड़ी बात के रहा है तेरा सग्गा भाई पीके नाली में गटर में पड़ा है और तू हमको ग्यान दे रहा है तू अपने भाई को क्यों नहीं समझा था इतने में महराजी को कुरोध नहीं आया महराजी ने का भाया कोई बात नी में भी प्रवचन दे रहा हूँ मेरा भाई भी प्रवचन दे रहा है बस अंतर इतना है में मूँ से समझा रहा हूँ मेरा भाई प्रेक्टिकल करके दिखा रहा है अंतर केवल इतना है कि मैं मूझ से समझा रहा हूं और मेरा भाई प्रेक्टिकल करके दिखा रहा है कि शराम पीने वाला व्यक्ति की गती क्या होती है नाशा करने वाले व्यक्ति की गती क्या होती है यह मेरा भाई दिखा रहा है में मुह से संजा रहा हूं। और रेक्टिकलल कर्के मन तेरा ही तु कौन से समझे है? अटिकल का जमान अगरैक्टिकलग कर यह नारच लेन班 कहघ कि अढ़शिते हैं और नारच जी को सुधाने कि इसमार ऍह tus 다 कि यहीं घृवले सुधार सब्सक्रै्न आ comin खी नर्या स्री नर्याइभ नर्द जी पोच गई भगवान विशनु के पास में संकर जी ने तो मना करा दा से किसी से मत कहना अब ये वाली बिल्कूल मत कहना कि तुमने काम देख लिए, जीत लिए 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 अपनी जगाँ परबने ऐसी फालतु आपकिसी को मत बोल लाँ नारणजी को बड़ा बुरा लगगा बता अपुद तो जीत नहीं पाया हम जीत लोगों को बताने मना कर रहे है या इन लेता है जो बच्चे के नंबर अच्छ आते ना बहुत अच्छ नंबर आ जा और जिसकी संप्रिमेंटी यहाई हो या कम नंबर आयों तो तो जी के घर जा के बोलता है तेखो मेरा तक बोड़ सुन दूंद नंबर है तो अ कि अगवान ने मना करा नहीं माना नारद जी गए भगवान विष्णु के पास में नरेन के पास में क्यों नरेन के पास जाने से भगवान शंकर ने मना क्यों कि भगवान शंकर मना नहीं करते पर भगवान शिव को मालूम है कि नारद जी वहां जाकर बोलेंगे कि मिने काम को जीत लिए और शंकर जी नी जीत पाएं क्योंकि भगमान विष्णु के अगर कोई इस्त है भगमान विष्णु के अगर कोई प्रिय है भगमान विष्णु के नारायन का अगर कोई प्रिय है तो वो शिव है और शिव का अगर कोई प्रिय है तो वह नारायन है दोने दूसरे करम नो Jacob Rihada कि इतना सोच जरा कि नारज जी रोज दिवाल जाते रोज मंधिर जाते पड़ समरेकने कभी-कभी विचार करा करो एक पत्तर का कला है कि एक मार मंदिर की आंदर जाता है और भगमान बन जाता है बश्राइका किनी बना एक पत्으र की मुरत एक पत् ठर का टुकडा केवल एक बार मंदिर के जब तक कि मंदिर में पूजन नहों तब स्थमुर्ति भी पत्थर केहलाती है कि याद कई बार हम कथा में कथे हर जगा पर कथे कि तुम कथा में जाओ और कथा में जाने के बाद जब घर पहुचो तो तुमारी बहु तुमारे बेटे तुमको देखकर सोचें कि आज अम्मा कुछ बदली बदली नजर आ रही है तो समझ लो कथा का असर हो गया मालूप पड़े जैसी थी बेसी की बेसी है तो कथा सुनने से मतलब क्या हुआ थोड़ा सा बदला उतने जीवन में आए घर जाकर आए तुम बहु से बहुत मीठा बोलो गढ़ जाकर बच्चों का सम्मान करो घर जाकर सतकार करो यशुदा जी की कथा कहती है यश्दादाती इटी और मीठा नहीं बोलोगे तो फिर गए एक राजा नेक महल बनाया बड़ा सुन्दर महल इत्ता जोड़दार महल बनाया कि उस महल को देखकर नगर सेट को बलाया सेट जी आओ जड़ा महल देखके जाओ नगर सेट आया नगर सेट ने आकर महल देखा क्या जोड़दार महल इत्ता संदर महल परंतु महराज इसका दरवाजा छोटा रग दिया तो राजाने का दरवाजे से क्या होना है आना जाना ही तो है इतने में सेट जी बोले नहीं महराज दरवाजा छोटा रग दिया जब तुम मरोगे तो तुमारी अर्थी कैसे निकलेगी तो राजा ने सोच जब बताओ, हमारे मकान का मुरद, महल का, और यह हमारी अर्थी निकाल रहा है, राजा ने दूतों को बिला, एट, लेजा इसको बंद करो थाने में, उसको लिजा के जेल में बंद करा, थोड़ी दर रौज की पतनी आगी, पतनी ने का महराज मेरा पती आया था, राजा ने काट काट के निकाल देंगे, जेसे ही बोले राजा को काट काट के निकाल देंगे, राजा के तो चक्कर आने लगे, बताओ, मेरे मकान का मोरत हो रही है, जिमारी तुकड़ कर रही है, राजा ने दूतों को बलाए, लेजा इसके बंद करो, बंद करो बंद करो, बंद करो महराज मेरे माता-पिता आये थे राज़ने क Almost your mother अनना थे बाप में बोलने कि लख्षण न थे पिताजी इतना बड़ा मेरा निहा रग करे Jesus राजा जब तु मरेगा तो तीरी अर्थी शोटा रोग दिया और तेरी किसे बोला राजा को अंदर जला देंगे राजा तो चक्कर का के निंचे कि लिया उटते से राजा ने बोला इनके खांदान में मिठास ही नहीं अब जिनके कुल में मिठास नहीं है तो मिठास कैसे बोलेगा भाई जरा विचार तो करो कई कई होते हैं जिनके मुका में मिठा के जा रहा है उसने कोयल को देखा कोयल कितनी सुंदर भोल रही है पर काली नहीं होती तो कितना अच्छा होता आगे गया तो समुद्र को देखा इता सारा पानी पर पिया तो खारा इता पानी इतना सुंदर समुद्र पर खारा नहीं होता तो कितना अच्छा होता खारा फिर तो आगे चलकर देखा गुलाब के फूल को कितना सुन्दर गुलाब का फूल है कितनी सुगंद है पर गुलाब में काटे नहीं होते, तो तो कितना अच्छा होता, इतने में कोयल, गुलाब और समुद्र का जल, तीनों ने मिलकर कहा रहे इंसान, तुझमें दूसरे की बुर इजाएं देख रहे हम किसी ना किसी किसी की तोटियां देख रहे वियंकि कोच ना कुछ बुरा देखना कोच ना कुछ बुरा निकाल कि